आज हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं बहुत ही टेस्टी सूखे मटर के छोले की रेसिपी। ये छोला बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। आप इसे नान, पराठा, प्लेन राइस या सिर्फ़ इसके ऊपर बिल्कुल बारीक कटा हुआ प्याज और टमाटर और थोड़े से हरी मिर्च, धनिया पत्ता डाल के ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं हम छोला बनाना। तो यहाँ पर मैंने जो वाइट वाले छोले होते हैं, यानी कि मटर होते हैं, उसे रात भर भिगो करके रखा था सूखे वाले मटर को और ये अच्छे तरीके से देखिए बढ़िया से फूल चुका है। तो अब एक हम कुकर रख दिए गर्म होने के लिए, उसमें दो बड़े चम्मच हम डाल देंगे तेल। तेल को हमें अच्छे तरीके से गर्म होने देना है। तो तेल गर्म होते हैं हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, साथ दो तेज पत्ता डाल देंगे, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा और एक स्टार डालेंगे हम इसमें, ये गरम मसाले में मिलता है। और एक डाल देंगे हम बड़ी वाली इलायची, आप चाहे तो हरी इलायची जो छोटी वाली होती है वो दो डाल सकते हैं। और साथ ही में डालेंगे दो लाल मिर्च तोड़ करके और इन सारी चीज़ों को बढ़िया से हम भुनने देंगे ताकि इसका अच्छा सा फ्लेवर तेल में आ जाए हमारे। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें अच्छे तरीके से भून चुकी हैं। गैस का फ्लेम हमने रखा है मीडियम और मीडियम फ्लेम पे हम डाल देंगे इसमें दो प्याज का मैंने पेस्ट बना लिया था वो। प्याज का पेस्ट बनाते समय बिल्कुल भी उसमें पानी ऐड मत कीजिएगा और साथ ही में डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट और इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से हमें भून लेना है जब तक कि इसका जो कच्चा फ्लेवर होता है वो नहीं चला जाता है। है तब तक, लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए। तो यहाँ पर देखिए कलर भी हल्का सा पेस्ट का चेंज हो गया, हल्का सा गुलाबी कलर सा हो गया है। और अब हम इसमें डाल देंगे सूखे मसाले। तो जब भी आप मसाला ऐड करेंगे सूखा मसाला तो इसमें एक चम्मच हमने डाल दिया है लाल मिर्च पाउडर, गैस का फ्लेम स्लो रखिएगा। और साथ ही में डाला है आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे। और इसे हम अच्छे तरीके से चला लेंगे। गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल स्लो रखना है, नहीं तो मसाले जो हैं वो जल जाएँगे और टेस्ट बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा सब्ज़ी का। तो यहाँ पर हम एक मिनट के लिए मसालों को भुनने देते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर। ये ज़रूर आप डालिएगा, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा हमारे छोले के अंदर और अच्छे तरीके से हम इसे चला लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटो का प्यूरी। दो टमाटर लिया था जिसे मैंने अच्छे से मिक्सी में पीस लिया है। और अब अच्छे तरीके से हमें अच्छे से इन सारी चीज़ों को पका लेना है जब तक कि टमाटर का जो कच्चा फ्लेवर है वो नहीं चला जाता है। तो लगभग एक मिनट हो गया है और अच्छे तरीके से टमाटर, प्याज और मसाले बढ़िया से भून चुके हैं हमारे। आप देख सकते हैं कलर भी बिल्कुल इसका चेंज हो चुका है। मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। और अब इसमें हम डालेंगे जो फुला हुआ मटर है हमारा उसे। अगर मसाले अच्छे से नहीं भुने होंगे तो सब्ज़ी अच्छी नहीं बनेगी, यानी कि हमारे जो छोले हैं वो बिल्कुल भी टेस्टी नहीं बनेंगे। तो मसालों को अच्छे से आप भून लीजिए बिल्कुल आराम से। और उसके बाद इसमें छोले हमें डालने हैं और अच्छे तरीके से इसे भी हम एक मिनट के लिए मसालों के साथ भूनेंगे मटर को।
और अब हम इसमें डाल देंगे छोला मसाला। अगर आपके पास है तो आप यूज़ कीजिए, अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोई भी गरम मसाला भी इसमें डाल सकते हैं, लगभग आधा छोटा चम्मच। तो छोला मसाला हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच। और अब इसमें डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक और अच्छे तरीके से इसे हम बढ़िया से मिक्स कर देंगे सब्जी को। तो हमने यहाँ पे बढ़िया से मिक्स कर दिया है नमक और मसालों को अच्छे तरीके से। हमारी जो ये छोले हैं अच्छे से भून चुके हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे पानी। पानी आप अपने हिसाब से ज़्यादा या कम डाल सकते हैं। यहाँ पर बढ़िया से आपको मैं पास से दिखा रही हूँ कि अच्छे से जो छोले हैं वो भी हल्के हमारे भून गए हैं। तो यहाँ पर मैं एक गिलास पानी डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से पानी ज़्यादा या कम डाल सकते हैं। और अच्छे से हम मिक्स कर देंगे सब्जी को, एक बार अच्छे से चला देंगे। और गैस का फ्लेम हम रखेंगे मीडियम और इसको हम बंद करेंगे, कुकर का ढक्कन लगा देंगे और मीडियम फ्लेम पे लगभग चार सीटी आने देंगे। उसके बाद हम सब्जी चेक करेंगे, क्योंकि मटर को पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो गैस बंद कर देते हैं और अच्छे से इसे ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इसे खोलेंगे। तो अच्छा सा देखिए प्रेशर बिल्कुल खत्म हो चुका है और अब हम इसे निकाल लेंगे, मतलब कि खोल लेंगे। और यहाँ पर हमारे छोले बढ़िया से पककर रेडी हो गए हैं, बहुत ही अच्छे से छोले पके हैं। तो अब मैं इसमें डाल दूंगी थोड़े से फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ता और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे हम। और इसे फटाफट से मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। अब देखिए कितना बढ़िया लग रहा है दिखने में और एकदम परफेक्ट हमारे जो छोले हैं वो पके हुए हैं। अगर आपका जो छोला है नहीं पकता है तो आप एक सीटी और उसे लगा लीजिएगा, लेकिन यहाँ पर जो हमारे छोले हैं अच्छे तरीके से पक चुके हैं और बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी छोले बनकर रेडी हुए हैं। और वो भी सिर्फ मतलब कुछ मिनटों में हमने बनाकर रेडी कर लिया है। तो आप इसे ज़रूर अपने घर पे ट्राई कीजिएगा, ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। और अगर रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए कर दीजिएगा। Thank you so much for watching my video.